दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको top five zero balance saving account के बारे में बताने वाले हैं। अगर आप एक ज़ीरो बैलेंस के साथ सेविंग अकाउंट खोलना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो सिर्फ आप सभी लोगों के लिए है। इस वीडियो में आपको पांच ऐसे सेविंग अकाउंट बताए जाएंगे जिन्हें अगर आप ओपन करते हैं तो आपको बाद में कोई भी खर्चा नहीं देना होगा। मतलब आपका मिनिमम एवरेज बैलेंस भी जीरो रहेगा और आपका मेंटेनेंस चार्ज भी जीरो ही रहेगा। ये अकाउंट नॉर्मल सेविंग अकाउंट की तरह काम करते हैं और आपको कभी भी कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। आज का ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारी इस लिस्ट में नंबर वन के ऊपर जो सेविंग अकाउंट आता है वो है AU BANK का zero balance saving account. इस अकाउंट का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आप इस अकाउंट को ऑनलाइन घर बैठे अपने कंफर्ट जोन में ओपन कर सकते हैं। वीडियो केवाईसी की मदद से आपका अकाउंट इंस्टेंट ओपन भी हो जाएगा और केवाईसी वेरीफाई भी हो जाएगा। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप इस सेविंग अकाउंट में पैसा रखेंगे तो आपको पैसा रखने के ऊपर सवा सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिल जाता है। अगर आप किसी दूसरे बैंक के एफडी रेट के साथ कंपेयर करेंगे तो ये रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको सेविंग अकाउंट में सबसे ज़्यादा AU BANK ही आजकल दे रहा है। अगर आप सेविंग अकाउंट में पैसा रखने के बाद बढ़िया इंटरेस्ट रेट लेना चाहते हैं तो AU BANK का सेविंग अकाउंट आज के समय में सबसे ज़्यादा बेहतरीन है। आप इस अकाउंट को ओपन करने के बाद गूगल पे, फ़ोन पे में भी इस अकाउंट का इस्तेमाल कर पाएंगे। AU BANK में अगर आप एक सेविंग अकाउंट खोलते हैं तो आपको सेविंग अकाउंट खोलने के बाद चेकबुक की फैसिलिटी भी मिलती है, पासबुक आप बैंक जाके प्रिंट करवा सकते हैं। इसके अलावा आपको physical plus virtual debit card की फैसिलिटी बैंक दे देता है। अगर आप बैंकिंग को ऑनलाइन मैनेज करना चाहते हैं तो मोबाइल बैंकिंग की फैसिलिटी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलती है और आप इंटरनेट बैंकिंग का भी इस्तेमाल कर पाएंगे। AU BANK private sector का एक स्मॉल फाइनेंस बैंक है और यहाँ पर आपको इंटरेस्ट रेट सबसे ज़्यादा ऑफर किया जाता है, जिसकी वजह से लोग काफ़ी सारे इस अकाउंट को ओपन करते हैं। और अगर आप इस अकाउंट को ओपन करेंगे ना तो सबसे बड़ा बेनिफिट आपको zero balance saving account का है। कोई भी आपको इनिशियल फंडिंग नहीं करनी है, मतलब आप पहले दिन से ही जीरो बैलेंस रख के इस अकाउंट को चल सकते हैं। अगर आप दूसरे बैंक के किसी भी zero balance saving account के साथ कंपेयर करेंगे ना इस अकाउंट को, तो आपको इस अकाउंट के सबसे ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिल जाएंगे। तभी ये अकाउंट हमारी इस लिस्ट में नंबर वन के ऊपर आता है। अब नंबर टू के ऊपर बात करते हैं, जो सेविंग अकाउंट हमारी इस लिस्ट में मैंने शामिल किया है उसका नाम है Kotak eight one one saving account. देखिए, Kotak eight one one saving account में आपको सभी प्रकार की फैसिलिटीज़ देखने को मिल जाती है। चाहे आप इंटरनेट बैंकिंग करना चाहते हैं, चाहे मोबाइल बैंकिंग करना चाहते हैं, तो आपको Kotak eight one one saving account open करने के बाद ये सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं। अगर आप वर्चुअल डेबिट कार्ड लेना चाहते हैं तो आपको अकाउंट खोलने के बाद वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिलता है। फिजिकल डेबिट कार्ड आपके घर के एड्रेस के ऊपर केवाईसी होने के बाद डिलीवर करवाया जाता है। इसके अलावा आपको जो है चेकबुक और पासबुक की फैसिलिटी मिलती है, आप बैंक जाके अपनी पासबुक प्रिंट करवा सकते हैं।
Kotak eight one one saving account अगर आप ओपन करते हैं, यहाँ पर आपको इंटरेस्ट रेट चार परसेंट के आसपास ऑफर किया जाता है। सबसे अच्छी बात इस अकाउंट की ये है कि अगर आपका सिबिल स्कोर अभी जनरेट नहीं हुआ है, अगर आपका पास कोई इनकम का सोर्स नहीं है, तो आप फिर भी इस बैंक से Kotak eight one one dream different credit card ले सकते हैं। अगर आपको क्रेडिट कार्ड की ज़रूरत है तो ये अकाउंट सबसे ज़्यादा बेहतरीन है, क्योंकि इस अकाउंट को खोलने के बाद आपको क्रेडिट कार्ड लेने के लिए मतलब किसी बैंक के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है। आपका सिबिल स्कोर चाहे जनरेट हुआ है चाहे नहीं हुआ है, आप सिबिल के बिना भी इस बैंक से क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। Kotak eight one one saving account खोलने के लिए आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड का होना जरूरी है। आधार कार्ड के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी आप ऑनलाइन अकाउंट खोलने का प्रोसेस कंप्लीट कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया सेविंग अकाउंट है। अगर आपको डिजिटल सेविंग अकाउंट की ज़रूरत है जो जीरो बैलेंस के साथ वर्क करता है, तो ये अकाउंट आपके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है। कोटक एट वन वन का सेविंग अकाउंट अगर आपको ओपन करना है तो इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप वहां पर जाकर विजिट करके अकाउंट ओपन कर सकते हैं। दोस्तों, हमारी इस लिस्ट में नंबर तीन के ऊपर जो सेविंग अकाउंट आता है वो इक्विटास बैंक का zero balance saving account है। इस अकाउंट की सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप इस अकाउंट में पैसा डिपॉजिट करेंगे तो ये भी अकाउंट आपको सात परसेंट के आसपास इंटरेस्ट रेट ऑफर करता है। अगर आप एफडी करवाते हैं इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक में तो आपको नौ परसेंट का ये इंटरेस्ट रेट ऑफर करते हैं। देखिए दोस्तों, ये इंटरेस्ट रेट जो है टाइम टू टाइम चेंज होता ही रहता है। अगर आप पाँच लाख रुपये तक का डिपॉजिट करते हैं तो आपको सात परसेंट जो है सेविंग अकाउंट में पैसा रखने के ऊपर ये इंटरेस्ट रेट ऑफर करते हैं। Equitas small finance bank zero balance के साथ आपको अकाउंट ऑफर करता है। अकाउंट में आपको physical plus virtual debit card दोनों की फैसिलिटी मिलती है। मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग की आपको सुविधा मिलती है। अगर दोस्तों आप इंटरेस्ट रेट के लिए कोई सेविंग अकाउंट देख रहे हैं जिसमें आपको कोई भी बैलेंस मेंटेन ना करना पड़े, तो इक्विटास बैंक का ये सेविंग अकाउंट आपके लिए सबसे ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है। तो अगर आपको एक zero balance saving account खोलना है तो आप इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का zero balance saving account खोल सकते हैं, जिसे हम सेल्फी सेविंग अकाउंट के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों बस आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड की डिटेल डालनी है। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, उसे ओपन करने के बाद सिर्फ आधार पैन कार्ड की डिटेल डाल के आपको वीडियो केवाईसी करनी है और आपका अकाउंट इंस्टेंट ओपन हो जाएगा। आपको ब्रांच जाने की आवश्यकता नहीं है, वीडियो केवाईसी की मदद से आपका केवाईसी भी घर बैठे हो जाएगा। तो ये अकाउंट जो है बहुत ही फास्टेस्ट तरीके से आप ओपन कर सकते हैं, पाँच मिनट के अंदर अंदर कोई भी दिक्कत परेशानी आपको नहीं आएगी। दोस्तों हमारी इस लिस्ट में नंबर फोर के ऊपर Idfc bank का zero balance saving account आता है, जिसे हम Idfc bank का प्रथम सेविंग अकाउंट से नाम से जानते हैं। दोस्तों ये सेविंग अकाउंट बिल्कुल जीरो बैलेंस के साथ ओपन होता है। आप इस अकाउंट को ब्रांच में जाकर ओपन कर सकते हैं। आधार कार्ड, पैन कार्ड की हेल्प से आपका ये अकाउंट ओपन हो जाएगा। अगर आप IDFC first bank में एक रेगुलर सेविंग अकाउंट खोलते हैं ना, तो आपको बहुत सारे बेनिफिट होने वाले हैं। देखिए IDFC first bank जो है आपको एक zero balance saving account भी देता है और एक रेगुलर सेविंग अकाउंट भी देता है। अगर आप इसका रेगुलर वाला वर्जन ओपन करेंगे ना, तो आपको वहाँ पर अर्निंग करने के काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। देखिए अगर आप अकाउंट ओपन करने के बाद अपने किसी फ्रेंड सर्कल को रेफर करेंगे अकाउंट ओपनिंग का लिंक, तो उसमें आपको ढाई सौ रुपया अकाउंट ओपन करने के बाद Idfc bank आपके वॉलेट में डाल देता है। मतलब आपकी मोबाइल बैंकिंग में ढाई सौ रुपये का बेनिफिट आपको दिख जाएगा।
अगर आप क्रेडिट कार्ड का लिंक रेफ़र करेंगे तो आपको वहाँ पर पाँच सौ रुपये का ये बैंक ऑफ़र देता है। मतलब आपको पाँच सौ रुपये आपके वॉलेट में कैश बैक प्रोवाइड करेगा, जिसे आप जो है अपने बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर आपको रेफ़र करके पैसा कमाने का मौका भी Idfc bank में अकाउंट खोलने के बाद मिल जाता है। अगर आप एक रेगुलर सेविंग अकाउंट खोलते हैं तब आपको ये ऑप्शन मिलेगा। अगर आप एक जीरो बैलेंस के साथ सेविंग अकाउंट खोलेंगे तब आपको वहाँ पर इतनी ऑप्शन नहीं मिलती है। अगर आपको जीरो बैलेंस के साथ सेविंग अकाउंट खोलना है तो I D F C first bank का प्रथम सेविंग अकाउंट आप याद रखिएगा। ये अकाउंट आप ब्रांच में जाकर ओपन कर सकते हैं। बस इसमें कंडीशन एक ही है, आपका पहले से कोई एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट नहीं होना चाहिए। मतलब जो एक बेसिक सेविंग अकाउंट होता है वो आपने कहीं ओपन नहीं करवाया होना चाहिए, तभी ये अकाउंट आपका ओपन होगा। दोस्तों अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं ना तो आपको रेगुलर अकाउंट जरूर खोलना चाहिए। रेगुलर अकाउंट खोलने के लिए लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। उस लिंक से आप आधार कार्ड, पैन कार्ड की डिटेल डालिए, बस पाँच मिनट के अंदर अंदर ही आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। और मोबाइल बैंकिंग में लॉगिन करने के बाद रेफर अर्न वाला प्रोग्राम आप शेयर करिए और पैसे कमाइए। ये जो आपका पैसा वॉलेट में आएगा उसी से आप अपना बैलेंस भी मेंटेन कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कमाई के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो I D F C first bank का एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट और एक रेगुलर सेविंग अकाउंट, दोनों के फ़ायदे आपको हो जाएंगे। अगर आप कोई भी एक ओपन करेंगे तो आपको बेनिफिट ही मिलेगा। दोस्तों हमारे इस लिस्ट में नंबर पाँच के ऊपर जो सेविंग अकाउंट आता है वो आई सी आई सी आई बैंक का इंस्टामाइन सेविंग अकाउंट है। ये सेविंग अकाउंट एक स्टूडेंट के लिए स्पेशल अकाउंट है जो एक जीरो बैलेंस के साथ ओपन किया जा सकता है। आप घर बैठे ऑनलाइन इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं, पर कंडीशन एक ही है, ये अकाउंट वेबसाइट के ऊपर कभी अवेलेबल होता है कभी नहीं होता है। इस अकाउंट को खोलने के लिए आपकी एज कम से कम मतलब आप 18 साल से ऊपर हैं तो आप ओपन कर सकते हैं। अगर आप 35 साल के हो चुके हैं, 35 साल से एज आपकी ज़्यादा है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, इस अकाउंट को ओपन नहीं कर पाएंगे। मतलब ये स्टूडेंट्स के लिए एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट रखा गया है। इस अकाउंट का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर आप अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको debit card physical plus virtual दोनों तरीके का मिल जाता है। अगर आप केवाईसी कंप्लीट करते हैं तो सात से दस दिन के अंदर अंदर आपको डेबिट कार्ड आपके घर के एड्रेस के ऊपर डिलीवर करवाया जाता है। इस अकाउंट का एक और बड़ा फ़ायदा बता देता हूँ आपको मैं। देखिए, आपको बैलेंस कोई भी मेंटेन नहीं करना है, रेगुलर सेविंग अकाउंट की तरह आप इस अकाउंट का इस्तेमाल कर पाएंगे। मैंने एक साल तक इस अकाउंट में कभी भी पैसा डिपॉजिट नहीं करवाया। जब मैंने साल के बाद एंट्री करवाई तो मुझे कोई भी चार्जेस नहीं लगा। तो आप मान लीजिए ये जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट है, पर आपको ये अकाउंट एक्टिव रखना ही होगा। अगर आप चार्जेस वगैरह से बचना चाहते हैं तो आप कुछ ना कुछ हमेशा इसमें ट्रांजैक्शन करते रहिए, तो ये अकाउंट काफ़ी अच्छे आपकी हेल्प करेगा। मैं पर्सनली इस अकाउंट को तीन साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ, बहुत ही बढ़िया अकाउंट है। और ये अच्छा, मतलब जब से ये लॉन्च हुआ था तब से मैंने ये अकाउंट ओपन कर लिया था, अभी तक ये अकाउंट मुझे काफ़ी सारे बेनिफिट दे रहा है। दोस्तों अभी तक के इस वीडियो में मैंने आपको top five zero balance saving account के बारे में जानकारी दे दी है। अब एक बोनस सेविंग अकाउंट के बारे में आपको बता देते हैं। बोनस के रूप में मैं आपको एक सेविंग अकाउंट बताता हूँ जिसमें आपको कोई भी मिनिमम एवरेज बैलेंस मेंटेन नहीं करना पड़ता है। उसका नाम है फाइव मनी का zero balance saving account. Five money का अगर आप जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट खोलते हैं तो एक डिजिटल सेविंग अकाउंट है, आपको कोई भी मिनिमम एवरेज बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है। फाइव एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए, अकाउंट आपका इंस्टेंट ओपन हो जाएगा और फाइव मनी की एप्लीकेशन से आप उसे पूरी तरह मैनेज कर सकते हैं। फिजिकल प्लस आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड दोनों ऑफर किए जाते हैं।
आप नॉर्मल बैंक अकाउंट की तरह इस अकाउंट को इस्तेमाल कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, फाइव मनी एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, आपको यहाँ पर कोई भी फिजिकल ब्रांच की ऑप्शन नहीं मिलेगी। मतलब आप ब्रांच में जाकर अगर कोई ट्रांजैक्शन करना चाहेंगे तो आपको ऐसी कोई फैसिलिटी नहीं मिलती है। अगर आप डिजिटली ही अपना कोई एक zero balance saving account manage करना चाहते हैं तो फाइव मनी का ऑप्शन आपके लिए सबसे बढ़िया आज के समय में रहने वाला है। देखिए, अगर आपको कैश विड्रॉल करना है तो आप फेडरल बैंक के किसी भी एटीएम में जाकर कैश विड्रॉल कर सकते हैं। मतलब फाइव मनी के पीछे फेडरल बैंक का पूरा सपोर्ट है। तो अगर आपको ये डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन करना है तो आप फाइव मनी के साथ भी जा सकते हैं। ये एक zero balance saving account है, आपको हमेशा फ़ायदा ही देगा। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों किसी नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.